यदि आपकी डिलीवरी फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई के अंदर होने वाली है तो आज आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी हेल्पफुल ट्रिक्स एंड टिप्स बताने वाली हूँ, जो कि आपके नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा काम आएगी। तो कौन कौन सी वह ट्रिक्स एंड टिप्स है, जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं करिएगा, बहुत ही अच्छी आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो वीडियो को कर लीजिए लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन की। नमस्कार, मैं जानकी, स्वागत है आपका Janki BabyCare चैनल में। बहुत ही अच्छी अच्छी ट्रिक्स एंड टिप्स जो कि पहले हमारे दादी नानी के ज़मानों से चली आ रही थी, जो कि आज भी हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं। कौन कौन सी वही ट्रिक्स एंड टिप्स है, जैसे आपका नाइन मंथ शुरू हो जाए आपको गुनगुने पानी का सेवन ज़रूर से करना चाहिए। सुबह ही सुबह उठते ही सबसे पहले आप गुनगुने पानी का सेवन करिए। उससे क्या होगा कि आपको जो कब्ज वगैरह की समस्या रहती है वो नहीं होगी और आपकी बच्चेदानी का मुँह खुलने में आसानी होगी और आपके बेबी हेड डाउन पोजीशन होने में भी आपको आसानी होगी। नंबर दो, आपको घी का सेवन करना है गुनगुने पानी या फिर गुनगुने दूध के साथ। आप एक चम्मच भर के घी डालिए और उसको सिप सिप करके पी जाइए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी बच्चेदानी का मुंह खुलने में और आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने में। क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, सच में वर्क करता है। यदि आपका वेट बहुत ज़्यादा है तो फिर आप घी का सेवन ना करें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। यदि आपको अभी भी उल्टी की समस्या है तो आप हाजमोला और गुनगुने पानी में डाल के हाजमोला का सेवन कर सकती हैं, जिससे कब्ज की समस्या नहीं होगी और बेबी को हेड डाउन पोजीशन लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। जैसे आपकी डिलीवरी होने में 10 से 15 दिन बचे ना, तो ये दो काम ज़रूर करें। आप नारियल का तेल या फिर घी ले लीजिए, उससे अपने निप्पल की मसाज करिए। उससे एक तरह का हार्मोन्स रिलीज होता है जो कि दर्द होने में और संकुचन बढ़ाने में हेल्प करता है। और आप हो सके यदि कंफर्टेबल हैं तो आप रिलेशन भी बना सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है तो आप अपना संबंध बनाइए, लेकिन ऐसे पोजीशन का यूज करिए कि जो आपके पेट में दबाव ना पड़े। तो यदि कंफर्टेबल है तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिए। इससे भी एक हार्मोन्स रिलीज होता है और नॉर्मल डिलीवरी होने में, दर्द लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। यदि कंफर्टेबल है तो भी बनाइएगा, नहीं तो यदि किसी प्रकार की कोई कॉम्प्लिकेशन है तो प्लीज़ इससे दूरी रहिएगा। आपकी डिलीवरी में 10 से 15 दिन बचे तो कुछ चीज़ें आपको ज़रूर करना चाहिए, जैसे कि इंडियन टॉयलेट का यूज। यदि आपके घर में इंग्लिश टॉयलेट है तो कोशिश करिए इंडियन टॉयलेट का यूज। यदि इंडियन टॉयलेट आपके घर पे नहीं है तो आप उकड़ू बैठ के थोड़ा चल सकती हैं 10-5 मिनट, यदि कंफर्टेबल हैं तो। लेकिन खुद से नहीं हो पाता, मैंने भी ट्राई किया था। यदि आपके घर में कोई फैमिली मेम्बर है तो उनका हेल्प ज़रूर लीजिए, नहीं है तो अपने हस्बैंड का ही हेल्प लीजिए, लेकिन ज़रूर से करिएगा। ये वाला वर्क बहुत ज़्यादा करता है, जिससे पेल्विक एरिया की मसल्स रिलैक्स होती हैं और बच्चेदानी का मुंह खुलने में हेल्प मिलता है। आप कोशिश करिए कि खजूर का सेवन ज़रूर करिए, चार से पाँच खजूर ज़रूर से सेवन करिएगा। हल्दी वाला दूध ज़रूर पीजिएगा, शाम को एक गिलास गुनगुना। केसर का सेवन कर सकते हैं। सूखे ड्राई फ्रूट जैसे बादाम हो गया, इसको ऐसे ही खाना है बिना भिगोए हुए। चौहाड़े हो गए जिसको खारे भी बोलते हैं तो इनका सेवन ज़रूर करिएगा, ये भी बहुत हेल्प करते हैं आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने में। अजवाइन, सौंठ और तिल के लड्डू का भी सेवन कर सकती हैं। ये इनकी तासीर गर्म होती है और ये संकुचन बढ़ाने में हेल्प करते हैं। आप नाइन मंथ के जैसे दस से पंद्रह दिन बचते हैं तो उस टाइम पे आप अनानास, पपीता इनका भी सेवन कर सकती हैं। इससे संकुचन बढ़ने में हेल्प मिलती है और आपकी नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आप क्या करती हैं इन टाइम में, आपका कौन सा मंथ चल रहा है या फिर आपकी डिलीवरी अब होने वाली है, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। यदि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत है, कोई मन में सवाल है तो कमेंट करिएगा, हम आपको ज़रूर से रिप्लाई करेंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो चैनल को एक लाइक करिए, नहीं हो तो सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।